यह कोन है प्लमबर है यह क्या कर रहा है यहां पर काम कर रहा है अपना इसका काम अभी तक खतम नहुआ नहीं पतानी कब तक काम खतम हो इसका हुआ अरे तु तु दर्वाजा खोल ला है तेरा काम अभी तक खतम नहीं होगा क्या और कब तक होगा तेरा काम खतम यह बता मुझे अरे सर वो क्या है ना आपकी जो पाइप कर नली है ना वह एकदम जाम हो गया और उसे में एकदम स्मूध करके जाओंगा कितना दिन और लगेगा यह बता मुझे टाइम टाइम तो सर अरे टाइम सर जितना भी लगे पर मैं आपकी नली स्मूध करके ही जाओंगा तुम क्या घरइठी अंदर ये बताना जरा दिखनी रहा दो में कपड़े चेंज करके आई हूं तुम मुझे ये बता ऑओ कि ये पलंबर यहां काम कर रहा है और तुम अंदर कपड़े चेंज कर रही थी लेकिन दरवाज़ तो बंता ना आज तो पुलंबर चला गया ना काम खतम हो गया ना उसका हाँ चले गया तुम तो बोल रही थी कि वो पुलंबर चला गया पर ये तुमारे कमरे में से निकल ला है और ये दोको ये कपड़े किस तरीके से ठीक कर रहा है अपने ये भीर को तो ऐसा लग रहा है तुम मुझे ना धोका दे ली यो और तुम मुझे ये बताओ कहीं तुमारा ये बॉय फ्रेंट तो नहीं है और तुमारा इसके साथ चक्कर तो नहीं चल रहा है हाँ आशी कही है मेरा और तुम्हें ज्यादा प्रोब्लम हो रही है तो तुम जा सकते हुआ से वैसे भी तुमसे दो अच्छा ही है यह अच्छा इतना ही अच्छा है ना तो तुम यार इसके साथ अपना घर क्यों नहीं बसा लेती यह बताओ हाँ ठीक है फिर बसा लूँगी इसके साथ अपना घर और वैसे भी तुम्हें याद है ना तुमने क्या काता मुझसे यार जस्मीत मैंने तिरो को बोल दिया ना कि मेरे पास टाइम नहीं है क्यों परिसान करके रख रखाया तुमने यार मुझे यह बताओ अरे तो मैं क्या करूँ मैंने जब तुम्हें बोल दे कि मुझे टाइम चाहिए तो टाइम चाहिए है मैं पागल हूँ कि पूरा दिन इस घर में अकेली पड़ी रहते हूँ मुझे नी पता तुम कैसे भी लाके दो मुझे टाइम देखो जसमीत बात ऐसी है न मेरे बकूर काम करने भी जाना होता है पैसे क्माने भी होते हैं अगर मैं पैसे नहीं कमाओंगा तो तुम्हारी सारी ख् Championshora का कार यह बताओ मुझे इसी लेना जश्मित काम करना बहुत जरूरी है पर मैं काम करने जाओंगा जबी तो यार कमाओंगा और उसके बाद हमारी फ्यूचर अच्छा होगा मुझे पता है कि फ्यूचर अच्छा होगा कमाना जरूरी होता है लेकि इतना भी कमाओ मत कि हमारे रिष्टा खराब हो जाए समझ गे तुम बस मैं तुम से थोधर टाइम मांगती हूँ और टाइम चाहिए मुझे देखो बात ऐसी है ना तुम्हारो टाइम चाहिए ना तुम्हें काम करो दूसरी शादी कर लो दूसरा आशिक बना लो अपना ठीक है क्या दूसरी शादी कर लो दूसरा पति दूर लो अगर तुम्हें यही मंजूर है तो ठीक है फिर हाँ तो ठीक है बना लेना तुम औरना मेरे मून खराब मत करना आगे से टाइम टाइम बोलके ठीक है अरे क्या हुआ राजा तुम्हे इतना बुरा क्यों लग रहा है और वैसे भी तुमने तो कहाता ना मुझसे कि ढूलो अपने लिए दूसरा पती तो अब तुमें बुरा की लग रहा है तो तुम ये बताओ मुझे तुमारा ये तरिका सही है तुम पलंबर को हमारे गर में बुला रही हो और उसी के साथ सेटिंग बाजी कर रहा हूं और मुझे बोल लिए हो कि पलंबए रहे हैं यहां पे काम करने आया हुआ है देखो राजा मैं तुमसे रोज चली कहते थी कि तुम मुझे टाइम देदो टाइम देदो लेकिन नहीं तुम ना सुनते ही नहीं ते तुम ना दो पैसे ज़्यादा कमाने के चक्कर में ये तो तुम भूली कहते हैं कि तुम्हारी बीवी भी रहती है तुम्हारे साथ हरे दो पैसे कम कमालोगे तो हमारे घर का कुछ घट नहीं जाएगा ना कोई नुकसा आंतर नहीं हो जाएगा लेकिन तुम दो पैसे ज़्यादा कमाने के चक्कर में तुम मुझे टाइम देना भूल चुके और तुम्हें पता है इसी वज़े से हमारे रिस्ते में लडाई होती है तो बस मैंने ढूल लिया था अपने लिए दूसरा पती और मैं तुम्हारे इंफोर्मेशन के लिए अगर मैं तुम्हें एक छोड़ी से बात बता दू ना यह कोई ना मेरा आशिक वाशिक नहीं है यह भया हमारे घर में जो काम करती है ना उसका भाई है थाइंक्यू भया अब आप जा सकते हो ठीक है दीदी मैं चलता हूँ तुम्हें पता है नाचा, जो हमारा गर में काम करती है ना, ये उसका भाई है, उसको लेने के लिए आता है, और तुम्हें पता है, जिस दिन हम दोनों की लड़ाई हुए थी ना, ये उस दिन भी इसको लेने आता है, और इसने सारी बाते सुन ली थी, और फिर हम दोनों ने बैठ कर एक plan मनाया और ये सब तुम्हें jealous feel कराने के लिए ता और तुम्हेर से PR करते से लिए तुम्हें jealous feel हो रही है चिट रहे हो ना तुम अब और हाँ अगर तुमने मझे सच में time नी दिया ना तो सच बतारू है तुम्हें मैं ढूल लोगे अपने लिए दूसरा पती और ना फिर तुम बैठे ही राना से निठल ले